Hello guys, welcome back. आज की इस केस स्टडी में हम डिस्कस करेंगे yes bank के शेयर का क्या फ्यूचर है। देखिए, अगर आप इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो डेफिनेटली मोस्ट लाइकली अगर आप एक रिटेल इन्वेस्टर हो तो मोस्ट लाइकली yes bank एक ऐसा शेयर है, या तो ये ऑलरेडी आपके पोर्टफोलियो में होगा या फिर आप डेफिनेटली इसको जरूर प्लान कर रहे होगे बाय करने की। तो आज की इस केस स्टडी में हम जानने की कोशिश करेंगे yes bank के शेयर को लेके आपका क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए अगर आप ऑलरेडी इसमें इन्वेस्टेड हो या फिर अगर आप प्लान कर रहे हो इसमें इन्वेस्ट करने का। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं कौन से वो टॉपिक्स हैं जो आज की इस केस स्टडी में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एक ब्रीफ हिस्ट्री जानने की कोशिश करेंगे कि yes bank के केस में एक्चुअली में हुआ क्या है। देखिए, बहुत ज्यादा हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की कोशिश नहीं करेंगे, ये जानने की कोशिश नहीं करेंगे कि yes bank कब स्टार्ट हुआ, किसने स्टार्ट किया, कैसे स्टार्ट किया। yes bank का जो मेन केस है, जो हाईलाइट में है, वो पिछले चार पांच सालों से ही ये बैंक बहुत ज्यादा हाईलाइट में चल रहा है। कोशिश करेंगे पिछले चार पांच सालों की हिस्ट्री को जानने की। उसके अलावा हम बात करेंगे इसकी रिसेंट डेवलपमेंट्स में। आज की डेट में दो हज़ार बाईस में yes bank में रिसेंटली क्या कुछ चेंजेस हुए हैं, क्या इसके फाइनेंशियल्स में चेंजेस आए हैं, क्या इसके फंडामेंटल्स में चेंजेस आए हैं, क्या इसके बिजनेस में चेंज आए हैं, क्या रिसेंट इसकी वर्किंग में डेवलपमेंट हुई है। तो ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। उसके अलावा लास्ट में हम डिस्कस करेंगे इस शेयर का आखिर में फ्यूचर क्या है। अगर आप ऑलरेडी इस शेयर में इन्वेस्टेड हो, अगर आप एक एग्जिस्टिंग yes bank इन्वेस्टर हो, चाहे आपने आज बाय किया या फिर जब से इसका लॉक इन लगा हुआ उससे पहले से आप इन्वेस्टेड हो, दोनों के लिए बात करेंगे कि आपका क्या फ्यूचर प्लान ऑफ एक्शन इस शेयर में होना चाहिए। उसके अलावा अगर आप प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर हो, यानी कि अगर आप प्लान कर रहे हो yes bank का शेयर बाय करने के लिए, तो वो भी डिस्कस करेंगे कि आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आज की हमारी इस केस स्टडी को स्टार्ट करें उससे पहले याद दिलाना चाहूंगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो पे हम पाँच सौ लाइक्स का टारगेट रखेंगे। जितनी जल्दी पाँच सौ लाइक्स आ जाएंगे उतनी जल्दी हम नेक्स्ट वीडियो क्रिएट करेंगे। और कमेंट करके मुझे जरूर बताना नेक्स्ट कौन सी कंपनी पे आप चाहते हो कि मैं आपके लिए केस स्टडी क्रिएट करूं। दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आप ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हो तो ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज हैं जो आप मेरी वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। मेरी वेबसाइट है W W W dot equity wisdom dot in. इस वेबसाइट पर बहुत सारे कोर्सेज हैं इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, स्विंग ट्रेडिंग के लिए, ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए, और अगर आप बिगिनर तो बिगिनर के लिए भी इस वेबसाइट पे आपको कोर्स मिल जाएंगे। तो चलिए आज की हमारी केस स्टडी को स्टार्ट करते हैं और फटाफट जानने की कोशिश करते हैं कि yes bank की पिछले कुछ सालों की हिस्ट्री क्या है। देखिए, यहाँ पर yes bank का प्राइस चार्ट आपको दिख गया। दो हज़ार अठारह में आप देख सकते हो yes bank के शेयर का प्राइस कितना ऊपर था। दो हज़ार अठारह में इस शेयर का प्राइस लगभग चार सौ के आसपास ट्रेड करता था। ठीक है, दो हज़ार अठारह में ये एक निफ्टी फिफ्टी स्टॉक होता था और ये बहुत ही अच्छा बैंक माना जाता था। उसके बाद से जैसे ही इस बैंक में स्कैम की खबर निकल के बाहर आई तो आप देख सकते हो इसका प्राइस कहां चार सौ से गिर के आज की डेट में पंद्रह सोलह रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो लगभग दो ढाई सालों से दो हज़ार बीस मार्च दो हज़ार बीस से लेके अभी तक सितंबर दो हज़ार बाईस तक लगभग दो साल छह महीने हो गए इस शेयर का प्राइस पंद्रह सोलह के आसपास ही रुका हुआ है। देखिए, पंद्रह सोलह का प्राइस देखने में बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है, स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर्स को लगता है कि ये बहुत ही चीपली वैल्यूड स्टॉक है और बहुत सारे लोगों का तो ऐसा एक्सपेक्टेशन भी रहता है कि ये 15-16 के प्राइस पे आज ट्रेड कर रहा है तो क्या पता ये बाउंस बैक करके 400 पे आ जाएगा। तो इसके वैल्यूएशन, इसके फंडामेंटल्स, ये सारे अभी हम वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। अभी फिलहाल इसकी हिस्ट्री पे एक बार नजर डाल लेते हैं। देखिए yes bank में एक्चुअली में स्कैम क्या हुआ था, सिर्फ दो मिनट में आपको फटाफट एक्सप्लेन करूंगा। देखिए yes bank के जो प्रमोटर थे राणा कपूर, उन्होंने क्या किया था, इस बैंक के फंड्स को डाइवर्ट किया था। yes bank के प्रमोटर ने Anil Ambani group, Essel group, DHFL, IL&FS ऐसी कंपनीज को जिनकी क्रेडिट वर्दीनेस अच्छी नहीं थी उनको बहुत ज्यादा लोन्स दिए। इवेंचुअली क्या हुआ, वो लोन्स एनपीए हो गए। देखिए बैंकिंग जो बिजनेस है ये बहुत ही एक लेवरेज बिजनेस है। जो भी बैंक्स होते हैं ये बेसिकली मार्केट से कम रेट पर, कम इंटरेस्ट रेट पे पैसा उठाते हैं और आगे ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे पैसा लेंड करते हैं। तो अगर कोई बैंक किसी ऐसी एंटिटी को लोन दे दे जो कि अपना इंटरेस्ट भी पे ना कर पाए, प्रिंसिपल भी वापस ना पे कर पाए, तो ऐसे केस में बैंक के बैंकरप्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। आप यहां देख सकते हो इस ग्राफ में 2015 में yes bank के जो एनपीए थे वो सिर्फ 313 करोड़ थे। उसके बाद चार सालों के अंदर ही बढ़कर ये 313 से 7,882 करोड़ का इनका एनपीए हो गया। तो इसका मेन रीजन ये था, yes bank के जो प्रमोटर थे उनके कुछ पर्सनल रिलेशंस थे, बाकी जिन कंपनीज को इन्होंने ये, ये जो लोन दिया, जैसे चाहे हम डीएचएफएल का नाम ले या फिर हम अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप का नाम ले या आईएलएफएस का नाम ले, एसएल ग्रुप का नाम ले, तो yes bank के प्रमोटर राणा कपूर क्या कर रहे थे, ऐसी कंपनीज को लोन के रूप में पैसा दे रहे थे जो पैसा वो कंपनीज वापस नहीं कर सकती थी। और इवेंचुअली जब ये स्कैम निकलकर बाहर आया तो yes bank का शेयर प्राइस चार सौ रुपए से गिरकर अगले दो सालों में पंद्रह रुपए पे आ गया। तो गाइज ये तो थी yes bank की brief history and I hope आपको ये ऑलरेडी पता होगा। तो चलिए अब इसकी रिसेंट डेवलपमेंट की बात करते हैं। देखिए अभी आपने कुछ दिनों से नोटिस किया होगा, पिछले एक डेढ़ महीने से yes bank का शेयर प्राइस जो है वो धीरे धीरे करके थोड़ा सा ऊपर आया है, चौदह पंद्रह रुपए से बढ़ के सोलह सत्रह के आसपास आया है। तो इसमें आप डेफिनेटली ऑब्जर्व कर सकते हो कि बाइंग एक्टिविटी जरूर हो रही है। चलिए उसके पीछे का रीजन भी अभी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिसेंट डेवलपमेंट जो इस बैंक में हुए हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। देखिए दो क्रेडिट एजेंसी हैं, क्रिसिल और इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च। इन दोनों रेटिंग एजेंसीज ने yes bank का आउटलुक चेंज किया है स्टेबल से पॉजिटिव, और इन्होंने yes bank के टीयर टू और इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड की रेटिंग को अपग्रेड किया है ट्रिपल बी प्लस रेटिंग से ए नेगेटिव रेटिंग में। देखिए अगर आपको नहीं पता कि ये बॉन्ड्स क्या होते हैं और इनकी रेटिंग क्या होते हैं तो फटाफट आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए जितने भी बैंक्स होते हैं वो बॉन्ड्स इशू करके पैसा रेज करते हैं। बैंकिंग जो है वो एक लेवरेज बिजनेस है। बैंक्स क्या करते हैं, कम इंटरेस्ट रेट पे दूसरे किसी इंस्टीट्यूशन से, इन्वेस्टर से पैसा रेज करते हैं। एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए एक बैंक है, वो पांच परसेंट पे कोई अपने बॉन्ड्स इशू करके किसी एक इंस्टीट्यूशन से पैसा रेज करता है। अब वो पैसा उसके पास आ गया, उस पैसे का क्या करेगा, आगे वही पैसा वो बैंक आपके जैसे और मेरे जैसे एक कॉमन मैन को पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट या चौबीस परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे लैंड कर देगा। तो ये बैंकिंग बिजनेस होता है। एक तरफ बैंक बॉन्ड्स इशू करके इन्वेस्टर से पैसा रेस करता है, फिर वही पैसा आगे ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे कॉमन पब्लिक को या फिर बिजनेसमैन को लेंड कर देता है। तो अगर कोई रेटिंग एजेंसी किसी बॉन्ड की क्रेडिट रेटिंग को इंप्रूव करती है तो उससे क्या होता है, जो इशूअर बॉन्ड को इशू करने वाला होता है, इस केस में एग्जांपल ले लेते हैं yes bank का, तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने yes bank के बॉन्ड्स की रेटिंग को इंप्रूव किया है। ये सिग्निफाई करता है कि yes bank की जो अभी क्रेडिट वर्दीनेस है, yes bank का जो बिजनेस है वो पहले से बेटर हो गया है। तो अगर कोई क्रेडिट रेटिंग एजेंसी किसी इशूअर के बॉन्ड्स की क्रेडिट रेटिंग को इंप्रूव करती है तो उससे वो इशूअर जो है कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे इंस्टीट्यूशन से पैसा रेस कर सकता है। तो जिन क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज ने yes bank के बॉन्ड की रेटिंग्स को इंप्रूव किया है उससे yes bank को यह फायदा होगा, नेक्स्ट टाइम जब yes bank बॉन्ड्स इशू करके इंस्टीट्यूशन से पैसा रेस करेगा तो उस पर yes bank को इंटरेस्ट रेट जो है वो कम देना पड़ेगा। चलिए फटाफट डिस्कस करते हैं कौन से वो रीजंस है जिसकी वजह से रेटिंग एजेंसीज ने yes bank की रेटिंग को अपग्रेड किया है। सबसे पहला रीजन है improvement in performance of bank. Credit rating agencies का मानना है yes bank के बिजनेस के फंडामेंटल्स अब चेंज हो गए हैं और yes bank अब पहले से बेटर परफॉर्म कर रहा है। yes bank के पास डिपॉजिट्स इंक्रीज हो रहे हैं, लोग ज्यादा से ज्यादा पैसा सेविंग अकाउंट में रख रहे हैं, करंट अकाउंट में रख रहे हैं या फिर एफडी yes bank के पास करवा रहे हैं। तो अगर किसी एक बैंक के पास डिपॉजिट्स इंक्रीज हो जाते हैं तो उतनी ज्यादा कैपिटल उसके पास हो जाती है आगे लैंड करने के लिए। Better asset quality and risk management. Rating agencies का मानना है कि आज की डेट में yes bank जिस तरह से परफॉर्म कर रहा है उसकी रिस्क मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस पहले से बेटर है और जो उसकी एसेट क्वालिटी है, जिनको yes bank ने आज की डेट में लोन दिया हुआ है, उनकी एसेट क्वालिटी पहले से ज्यादा बेटर है। इंक्रीज प्रॉफिटेबिलिटी, रेटिंग एजेंसीज का कहना है कि yes bank की प्रॉफिटेबिलिटी भी इंक्रीज हो गई है। Increase capital buffer by propose capital raise of rupees eight thousand nine hundred crore. Yes bank ने प्रपोज किया है 8,900 करोड़ की कैपिटल रेज करने का। तो ये कुछ रीजंस है जिसकी वजह से रेटिंग एजेंसीज ने yes bank की क्रेडिट रेटिंग को अपग्रेड किया है। तो अभी हम yes bank के फाइनेंशियल्स को चेक करेंगे और देखेंगे कि एक्चुअली में क्या yes bank बेटर परफॉर्म कर रहा है। चलिए फटाफट yes bank के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पर भी नजर डाल लेते हैं, पिछले कुछ क्वार्टर में yes bank ने कैसा परफॉर्म किया है। आप यहाँ देख सकते हो yes bank के जो प्रॉफिट है जून 2021 क्वार्टर में था 207 करोड़, उसके बाद 226 करोड़, नेक्स्ट क्वार्टर में दो सौ छियासठ करोड़, नेक्स्ट क्वार्टर में तीन सौ सतासठ करोड़। तो आप डेफिनेटली देख सकते हो कि yes bank का जो है प्रॉफिटेबिलिटी है जो वो डेफिनेटली इंक्रीज हो रही है। यहां पर मुझे सबसे अच्छा नंबर जो देखने में मिल रहा है वो आप यहां देखिए, ये ग्रॉस एनपीए परसेंटेज हर क्वार्टर में yes bank के ये ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए ये दोनों ये जो नंबर है वो रिड्यूस हो रहा है। तो इसका मतलब ये है yes bank के जितना एसेट एनपीए था वो धीरे धीरे रिड्यूस हो रहा है। तो डेफिनेटली इस पीएनएल स्टेटमेंट को देखकर आप ये अनुमान लगा सकते हो कि yes bank की प्रॉफिटेबिलिटी एक्चुअल में इंक्रीज हो रही है। चलिए अब हम yes bank के वैल्यूएशंस को कंपेयर करते हैं इसके पीयर्स के साथ। देखिए यहां आप अगर देखिए yes bank के आपको करंट मार्केट प्राइस दिख रहा है और इसके पीयर्स का करंट मार्केट प्राइस दिख रहा है। उसके अलावा यहां आपको yes bank का पीई रेशियो दिख रहा है, yes bank का प्राइस टू बुक वैल्यू दिख रहा है, मार्केट कैप दिख रहा है, डिविडेंड यील्ड दिख रहा है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दिख रहा है। ठीक है, तो पीई रेशियो इतना ज्यादा रेलेवेंट नहीं होता बैंकिंग के केस में। अगर हमने किसी बैंक को दूसरे बैंक से कंपेयर करना है तो हम उसका प्राइस टू वैल्यू, ये जो मल्टीपल होता है, इस पे ज्यादा फोकस करते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो yes bank का प्राइस टू बुक वैल्यू जो है वो है 1.24। ये इस पूरे सेक्टर में सिर्फ आईडीबीआई बैंक से ज्यादा है, बाकी जितने भी बैंक्स हैं वो सारे yes bank से एक्सपेंसिवली प्राइस्ड हैं। तो अगर आप वैल्यूएशन के बेसिस पे जाओगे तो yes bank डेफिनेटली पूरे सेक्टर में, पूरे बैंकिंग सेक्टर में यहाँ आपको चीपली प्राइस दिखेगा। लेकिन सिर्फ वैल्यूएशन को देख के आप कभी भी किसी भी स्टॉक को बाय करने का डिसीजन मत लेना। देखिए यहाँ पर आपको एचडीएफसी बैंक दिख रहा है। एचडीएफसी बैंक की प्राइस टू बुक वैल्यू जो मल्टीपल है वो है 3.38 और yes bank का है 1.24। एचडीएफसी बैंक जो है वो आपको यहाँ पर एक्सपेंसिव दिखेगा, ओवर वैल्यूड दिखेगा अगर आप इसको yes bank से कंपेयर करते हो। एचडीएफसी बैंक डेफिनेटली एक प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है yes bank से, लेकिन एचडीएफसी बैंक की जो एसेट क्वालिटी है, जो बिजनेस है, वो बहुत ज्यादा बेटर है yes bank से। आप इसका अनुमान ऐसे भी लगा सकते हो, आपने डेफिनेटली अगर आप एक छोटे शहर में भी रहते होंगे तो आपके वहां डेफिनेटली एचडीएफसी बैंक की ब्रांच जरूर होगी और yes bank जो है वो गिने चुने शहरों में ही मौजूद है। तो अगर इन वैल्यूएशन मल्टीपल के बेस पे अगर मुझे आज कोई बैंक बाय करना हो इन सब में से, तो मैं डेफिनेटली प्रेफर करूंगा या तो एक्सिस बैंक और या फिर इंडसइंड बैंक। तो सिर्फ वैल्यूएशन को देख के मैं यहाँ ये जज नहीं कर सकता कि एक्सिस बैंक जो है एचडीएफसी बैंक से बेटर है कि नहीं। इसके लिए मुझे और भी बहुत सारी चीजें देखनी पड़ेगी। एक्सिस बैंक का आ, क्या एनपीए परसेंटेज है, एचडीएफसी बैंक का क्या एनपीए परसेंटेज है। तो डेफिनेटली अगर अब, अभी हम यहाँ yes bank की बात कर रहे हैं तो ये एक सिर्फ एक कंपैरिजन देने के लिए ये स्लाइड मैंने यहाँ पर इस केस स्टडी में रखी है। चलिए फटाफट इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे भी नजर डाल लेते हैं। देखिए yes bank के केस में प्रमोटर होल्डिंग अब फिलहाल जीरो परसेंट है और अगर आप यहाँ नजर डालेंगे तो धीरे धीरे आप देख सकते हो कि जो पब्लिक है, रिटेल इन्वेस्टर है, उनकी शेयर होल्डिंग यहाँ हर क्वार्टर में इंक्रीज हुई है। पिछले एक दो क्वार्टर में डिक्रीज जरूर हुई है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से yes bank का शेयर प्राइस धीरे धीरे थोड़ा सा बढ़ा जरूर है। तो मे बी ऐसा हो सकता है कि पब्लिक ने, रिटेल इन्वेस्टर ने इसमें से अपना प्रॉफिट जरूर बुक किया होगा। और अगर हम यहाँ डीआईआईएस की बात करें तो बेसिकली इसमें वो सारे बैंक्स हैं जिन्होंने yes bank को बेल आउट किया था, जैसे कि स्टेट बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया। तो ये था शेयर होल्डिंग पैटर्न, इसमें हम ज्यादा कुछ डिस्कस कर नहीं सकते। तो चलिए फटाफट इस केस स्टडी के लास्ट सेक्शन पे हम चलते हैं, recommendation for Yes Bank share. देखिए अगर आप एक एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हो, अगर आपने yes bank ऑलरेडी बाय किया हुआ है, दोनों के लिए बात करूंगा, जो लोग लॉक इन से पहले के फंसे हुए हैं, अगर आपको नहीं पता तो बता देता हूं, 2020 में yes bank के शेयर पे एक लॉक इन लगा था।
तो 2020 की एक पर्टिकुलर डेट में, एग्जैक्ट मुझे डेट याद नहीं है, तो जो लॉक इन लगा था उससे पहले के जो रिटेल इन्वेस्टर हैं जिन्होंने yes bank को उससे पहले बाय किया हुआ था, उन लोगों पर यह रिस्ट्रिक्शन लगी है कि वो 2023 तक अपने शेयर्स को सेल नहीं कर सकते। तो अगर हमने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर के लिए डिस्कस करना है तो दोनों के लिए डिस्कस करेंगे, जिन्होंने लॉक इन से पहले बाय किया होता और वो 2023 तक फंसे हुए हैं उन्हें क्या करना चाहिए, और उन इन्वेस्टर्स के लिए भी डिस्कस करेंगे जिन्होंने अभी रिसेंटली पिछले एक दो साल में yes bank को बाय किया है। देखिए, अगर आपने रिसेंटली yes bank को बाय किया है तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा, आप इस बैंक को सेल कर दीजिए। ठीक है, उसका क्या रीजन है अभी आपको एक्सप्लेन करता हूं। और जिन लोगों ने लॉक इन से पहले इसको बाय किया हुआ था, आप तो वैसे ही कुछ नहीं कर सकते, आप वैसे ही लॉक इन में फंसे हुए हो, 2023 तक का आपको वेट करना ही पड़ेगा। और मोस्ट लाइकली अगर आपने लॉक इन से पहले बाय किया तो, तो डेफिनेटली आपने इसको हायर प्राइस पे बाय किया होगा, 60, 80, 100 या 150, 200, उससे भी ऊपर प्राइस पे बाय किया होगा। तो आप मान के चल सकते हो कि आपका पैसा तो इसमें पूरी तरह ब्लॉक हो चुका है। तो लॉक इन के बावजूद बाद भी आपको इसको सेल करने में कोई फायदा नहीं है। अगर आपने मान लीजिए 100 पे इसको बाय कर रखा है लॉक इन लगने से पहले, और आज की डेट में आप इसमें फंसे हुए हो और नेक्स्ट ईयर इसका लॉक इन हट जाता है, एक बार मान लेते हैं कि नेक्स्ट ईयर भी इसका प्राइस 15-16 होगा, तो ऐसे केस में इसको सेल करने का क्या फायदा होगा? आपने कोई चीज 100 में बाय की हुई है, अब वो 15-16 रह गया, ऑलमोस्ट 90% आपका लॉस हो चुका है। तो अब लॉस को राइट ऑफ करने का कोई फायदा नहीं है, अब आप इसको भूल जाओ, अब आप इसको छोड़ दो कि अगर आपकी किस्मत होगी तो ये शेयर प्राइस वापस आ जाएगा। चलिए अब न्यू इन्वेस्टर्स के लिए बात करता हूं। अगर मैं एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को मना कर रहा हूं कि आप इसको होल्ड मत करो, इसको सेल कर दो, तो न्यू इन्वेस्टर्स के लिए भी मेरी यही रिकमेंडेशन है कि आप भी इस शेयर को बाय मत करो। देखिए, पिछले एक दो महीने से yes bank का शेयर बढ़ा जरूर है, पंद्रह, चौदह पंद्रह से बढ़कर धीरे धीरे सत्रह के आसपास आया है। लेकिन क्या होता है, जितने भी ये पेनी स्टॉक्स होते हैं ये ऑपरेटर ड्रिवन होते हैं, इसमें ऑपरेटर खेलता है। ऑपरेटर हमेशा ऐसा एक शेयर चुनता है जिसमें वो रिटेल इन्वेस्टर को फंसा सके। तो मोस्ट लाइकली जो इन ऑपरेटर्स होते हैं वो ये पेनी स्टॉक्स को ही पकड़ते हैं, पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह, बीस। तो ये जो सस्ते सस्ते पेनी शेयर होते हैं ये ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक होते हैं। तो पिछले एक डेढ़ महीने में जो इसका शेयर प्राइस में जो मूवमेंट आई है, वो धीरे धीरे जो इसका प्राइस बढ़ा है वो सिर्फ और सिर्फ आप ये कह सकते हो कि ऑपरेटर की एक्टिविटी की वजह से हुआ है। ऑपरेटर इसको ऊपर लेके जा रहा है और जैसे ही ऑपरेटर का टारगेट मीट होता है, मान लीजिए ऑपरेटर का टारगेट है ट्वेंटी रुपीज, वो ट्वेंटी रुपीज पे आते ही फटाफट अपना प्रॉफिट बुक करके सारे शेयर बेच देगा। ठीक है, तो जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर जिनके पास ये शेयर है उन्हें भी इसको सेल कर देना चाहिए, और जो नए इन्वेस्टर हैं जो प्लान कर रहे हैं yes bank बाय करने का, उनको इस शेयर से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। जब भी आप कोई शेयर प्लान करो बाय करने का, आपको डेफिनेटली उसके फंडामेंटल्स चेक करने चाहिए। अभी जो मैंने आपको वैल्यूएशन चार्ट दिखाया उसमें मैंने आपको दिखाया एचडीएफसी बैंक जो कि बैंकिंग सेक्टर का सबसे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाला बैंक है। तो आपको ऐसे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाली कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आज की डेट में अगर आप मेरी सजेशन मानो तो आपको या तो एक्सिस बैंक, एचडीएफसी बैंक या आईसीआईसीआई बैंक, इनमें से किसी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो गाइज ये थी हमारी yes bank share पे केस स्टडी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर किसी एक केस स्टडी के साथ। Till then bye bye, take care.